नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे इलाहाबाद हाई कोर्ट समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी भर्ती की। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि पहले आरओ के लिए एडमिट कार्ड जारी किए गए थे, मगर कोविड की वजह से उसे पोस्टपोन कर दिया गया और नई डेट जो है दोस्तों आ चुकी है रिव्यू ऑफिसर और कंप्यूटर असिस्टेंट के लिए। तो ये जो शेड्यूल्ड हुआ है दोस्तों, ये होगा 22/10/2020 को। कंप्यूटर असिस्टेंट के भी एडमिट कार्ड जारी हो गए हैं, तो आप लोग अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। और बहुत से अभ्यर्थी ऐसे हैं जो कि हमारे टेलीग्राम पर जुड़े हुए हैं, जो कि स्पेशली स्टेज टू के लिए हमने ग्रुप बनाया था। वहाँ पर मैंने अपनी टाइपिंग की पूरी पीडीएफ भी शेयर की है, जिसमें मैंने अपने टाइपिंग का एक्सपीरियंस बताया था कि किस तरीके से मैंने हाई कोर्ट जो रिव्यू ऑफिसर की टाइपिंग थी उसमें कैसे अधिकतम अंक प्राप्त किए थे। तो वो आपके लिए यूज़फुल होगी, जिन्होंने नहीं पढ़ी है अभी तक उसे ज़रूर पढ़ें। इसके अलावा दोस्तों, आपको जो भी अभी समय मिल रहा है 22 तारीख तक, इसमें अपनी पूरी ताकत लगा दीजिए, जितना घंटे कर सकते हैं। अगर आपका सामर्थ्य है कि 12 घंटे आप टाइपिंग कर सकते हैं तो करिए। आपको अपना बेस्ट देना है इस समय पर, तभी आप समीक्षा अधिकारी बन पाएंगे और आपके नाम के आगे राजपत्रित अधिकारी लगेगा। ठीक है, तो एक एक मिनट आपके लिए कीमती होना चाहिए, व्यर्थ में एक मिनट भी अपना जो है नष्ट ना करें। अब हम बात करेंगे दोस्तों आगामी भर्ती की। बहुत सारे अभ्यर्थी तो ऐसे हैं जो कि हमारे चैनल पर पुराने समय से जुड़े हुए हैं और आर ओ ए आर ओ भर्ती के बारे में काफ़ी कुछ जानकारी रखते हैं, उसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है या फिर उसमें किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। मगर हमारे चैनल पर ऐसे भी बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जो कि इस परीक्षा को पहली बार देंगे। तो मैं आप लोगों को बता देता हूं कि ए आर ओ का सिलेबस कैसा होने वाला है और क्या आपकी उसमें रणनीति होनी चाहिए। दोस्तों, ये एडवर्टाइजमेंट जो है यह है रिव्यू ऑफिसर का। वैकेंसी जो है आपको जो ए आर ओ की वैकेंसी आएंगी वो लगभग 200 से तो ज़्यादा देखने को मिलेंगी और उसका जो लेवल होगा वो होगा लेवल सेवन, यानी कि छियालीस सौ ग्रेड पे की नौकरी होगी। उसकी योग्यता बिल्कुल वही होगी जो कि आर ओ की होती है, यानी कि बैचलर डिग्री होनी चाहिए और साथ में जो है आपके पास ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट होना चाहिए। ठीक है, तो ये तो हो गई शैक्षिक योग्यता। कई लोग पूछते हैं उसमें एज क्या होगी, तो एज भी इसके अंदर हम देख लेते हैं क्या होने वाली है। तो एज जो है इसके अंदर जहाँ तक मुझे ध्यान आ रहा है थर्टी फाइव होती है। अभी मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ।
एज में आप देखेंगे 21 से लेकर 35 साल। Uttar Pradesh की जो बाकी भर्तियां हैं दोस्तों, जैसे कि UP triple S C, UP P S C, वहाँ पर आपको 40 साल तक के लिए एज में रिलैक्सेशन मिल जाता है, मगर यहाँ पर जो है 21 से 35 है। और यदि आप किसी कैटेगरी को बिलोंग करते हैं तो आपको एज में रिलैक्सेशन मिल सकता है, जैसे कि एस सी एस टी या फिर ओ बी सी। ठीक है दोस्तों, तो ये पूरा जो है इसमें बता रखा है। और यदि हम बात करें इसमें सर्टिफिकेट की, तो मैंने आपको बता ही दिया है। यहाँ पर आप तीसरा पॉइंट देख रहे होंगे, computer knowledge, data entry, word processing and computer operation, इसकी जो है आपको नॉलेज होनी चाहिए अच्छी तरीके से। अगर हम स्टेज टू की बात करें दोस्तों, अभी तक तो मतलब जो एग्ज़ाम पैटर्न बना है, जो शुरुआत में एग्ज़ाम हुआ था 2016 में, उसमें ऑनलाइन टाइपिंग कराई गई थी। उसके बाद एक एग्ज़ाम हुआ दोस्तों ए आर ओ का, उसमें ऑफलाइन टाइपिंग करवाई गई, उसमें ऑनलाइन करवाई गई, मैं गलत बोल गया। सबसे पहली बार जो थी वो ऑफलाइन टाइपिंग हुई थी और उसके बाद जो ए आर ओ की परीक्षा हुई थी उसमें ऑनलाइन हुई। तो आगे की भी जो परीक्षाएं होंगी दोस्तों, उसमें भी ऑनलाइन टाइपिंग करवाने की संभावना प्रबल है। तो आपको ऑनलाइन टाइपिंग करनी है, मतलब स्क्रीन पर देखकर मैटर टाइप करना है, मगर प्रैक्टिस आपकी वैसे भी होनी चाहिए कि यदि आपको पेपर दे दिया जाए तब भी आप टाइपिंग कर पाएँ, क्योंकि ये चीज़ यहाँ पर कहीं भी क्लियर नहीं है कि किस तरीके से टाइपिंग करवाई जाएगी, वो लास्ट मोमेंट पे चेंज भी किया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा यदि हम इसके एग्ज़ाम पैटर्न की बात करें दोस्तों, ऐसे अभ्यर्थी जिन लोगों का जीएस काफ़ी अच्छा है उन लोगों के लिए ये एग्ज़ाम जो है काफ़ी बढ़िया हो सकता है। मैथमेटिक्स इसके अंदर आती नहीं है, आती भी है तो नाम मात्र की, वो भी रीजनिंग की तरह होती है मैथमेटिक्स। ठीक है, और बहुत ही कम ऐसे एग्ज़ाम होते हैं जिसमें आपको टाइपिंग का वेटेज मिले। यहाँ पर सीधा-सीधा आपको 50 नंबर मेरिट में मिलने वाले हैं। और कई बार ऐसा भी देखा गया है दोस्तों कि भले ही रिटन में लोगों के नंबर कम हो, मगर टाइपिंग में यदि आप ज़्यादा नंबर ले आए तो आपका इसमें फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये जो 50 नंबर हैं, इन्हें आपको बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना है। कई लोग यही सोचते हैं कि पहले रिटन एग्ज़ाम तो निकले, उसके बाद टाइपिंग करेंगे, मगर नहीं दोस्तों, आपको टाइपिंग पे अभी से ध्यान देना है, जो कि ए आर ओ के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। 15 मिनट का इसका टेस्ट होगा और मिनिमम 17 नंबर तो इसके अंदर लाना कंपलसरी है। अदरवाइज़ आप चाहे रिटर्न में 200 में से 200 नंबर ले आओ, मगर यदि आप टाइपिंग के अंदर 17 नंबर नहीं लाएंगे तो आप फेल माने जाएंगे। ठीक है दोस्तों, टाइपिंग पे मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं और जब ये एडवर्टाइजमेंट आएगा और फिर जब दोबारा से होगा तो फिर दोबारा से आप लोगों के लिए नए नए वीडियो लेकर आएंगे हम। सिलेबस की बात करें, general science, history of India, Indian national movement, Indian polity, agriculture, पॉपुलेशन, इकोलॉजी, Geography, तो ये जो है इसका पूरा एक तरीके से देखा जाए तो सिलेबस है। निगेटिव मार्किंग इसके अंदर होती नहीं है, जिस वजह से इसकी जो कट ऑफ है वो काफ़ी ज़्यादा जाती है। सिक्सटी एट्टी परसेंट ये मान के चलिए कि एट्टी परसेंट तो इसकी मिनिमम कट ऑफ जाती है, वैकेंसी कम आए या ज़्यादा आए, मतलब 200 में से मिनिमम 160। अब 160 वाले का सिलेक्शन तो हो नहीं जाएगा क्योंकि वो तो मिनिमम कट ऑफ है, यानी कि आपको इस परीक्षा में पास होने के लिए सब अंतिम रूप से टारगेट बना के चलिए कि आपके 170 180 नंबर के बीच में बने, और टाइपिंग में भी आपको अच्छा प्रदर्शन करना पड़ेगा, तभी जो है आप इसमें फाइनल सिलेक्शन ले पाएंगे। साथ में देखेंगे दोस्तों इसके अंदर यूपी से रिलेटेड, क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट है तो यूपी स्पेशल से रिलेटेड भी जो है चीज़ें पूछी जाती हैं। जब मैंने दोस्तों इस एग्ज़ाम को क्लियर किया था उस समय पर मैं जीएस भी पढ़ रहा था और साथ में क्योंकि मैं एसएससी के एग्ज़ाम भी देता था उस समय पर, तो इंग्लिश भी ठीक थी। तो ये जो एग्ज़ाम है दोस्तों वो आपका जीएस और इंग्लिश इन दोनों की नॉलेज को परखता है, क्योंकि Uttar Pradesh के ज़्यादातर जो अभ्यर्थी हैं वो एसएससी के एग्ज़ाम नहीं देते और Uttar Pradesh की परीक्षाओं में इंग्लिश पूछी भी नहीं जाती है, तो इसलिए उन लोगों की जीएस तो ठीक ठाक होती है मगर इंग्लिश इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती। इसलिए जो भी अभ्यर्थी इस समय पर एआरओ के लिए फोकस कर रहे हों वो इंग्लिश पे थोड़ा सा विशेष ध्यान दें। आपको करना क्या है, एसएससी के जो प्रीवियस ईयर के जो पेपर हैं उन्हीं के प्रैक्टिस सेट आप लगाइए। उससे पहले आप अपनी इंग्लिश ग्रामर को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग कीजिए और फिर वोकेबलरी सेशन, सेक्शन को जो है आपको स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। वोकेबलरी के लिए मैं जल्दी ही आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें antonym, synonyms, one word substitution, ये सारी चीज़ें जो हैं जितना भी पॉसिबल हो पाएगा वो आप लोगों को कराएंगे, प्रैक्टिस कराएंगे। समय का दोस्तों मेरे पास अभाव होता है, इसलिए मैं आप लोगों को प्रॉपर क्लासेस तो डिलीवर नहीं कर पाता, मगर मॉक टेस्ट के ज़रिए मैं आप लोगों तक क्वालिटी ऑफ क्वेश्चन पहुंचाने की कोशिश करता हूं। जैसे कि आप लोगों को पता है दोस्तों कि अभी तक हमने history, geography, polity, UP special और स्टैटिक जीके इन सब पर आप लोगों के लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट करवाए थे। इसी के पीडीएफ जो है प्रीति मैडम ने तैयार कर दिए हैं। तो यदि आप एआरओ की परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं तो यकीन मानिए दोस्तों ये सारे पीडीएफ आपके लिए उपयोगी साबित होंगे। Geography पे हमने 1800 क्वेश्चन कराए हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे के सारे क्वेश्चन आपको उन पीडीएफ में मिल जाएंगे, मगर वो सारे पीडीएफ ये आपकी तैयारी का स्तर बता देंगे कि आपकी तैयारी का स्तर कितना है और आगे और कितनी मेहनत करनी है। सभी पीडीएफ के लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बात करते हैं एलिमेंट्री नॉलेज ऑफ कंप्यूटर की। जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा था दोस्तों कि कंप्यूटर के जल्दी ही हम मॉक टेस्ट स्टार्ट करेंगे, जो कि आपके यूपीपीसीएल की जो परीक्षा होनी है और साथ में ये जो हाई कोर्ट की है इसमें भी आपके लिए यूज़फुल रहेगा। इसमें तो इतना ज़्यादा कठिन नहीं पूछा जाता कंप्यूटर, मगर यूपीपीसीएल में तो थोड़ा टफ आता है, वो तो ओ लेवल वाला रखते हैं और उसे अगर क्वालिफाई नहीं करेंगे आप कंप्यूटर वाले पोर्शन को तो वहाँ पर भी फेल घोषित कर दिया जाएगा।
तो ये दोस्तों आपका सिलेबस रहेगा। और यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी, ये जो है ग्रेजुएशन लेवल की आपकी तैयारी इसमें होनी चाहिए, ठीक है। और दोस्तों इसमें कुछ चैप्टर ऐसे हैं जैसे कि इन्वायरमेंट है, एग्रीकल्चर है, कॉमर्स है, इस पर अभी तक हमने मॉक टेस्ट नहीं करवाए हैं, मगर जल्दी ही जो है मैं इस पर आप लोगों के लिए शुरू करवाऊंगा। तो यदि आप एआरओ की तैयारी के लिए ज़रा सा भी गंभीर हों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसे बहुत सारे अभ्यर्थी पहले समय से जुड़े हुए हैं जो कि हाई कोर्ट की परीक्षाओं के लिए तैयारी कर रहे हैं। और ये जो नई भर्ती आएगी ये आपके लिए एक सुनहरा मौका हो सकता है, क्योंकि हाई कोर्ट अपनी जितनी भी भर्ती होती हैं, जितनी तो नहीं मगर खासकर आर ओ ए आर ओ, इनकी भर्ती प्रक्रिया काफ़ी तेज़ रखता है। अभी तो कोविड की वजह से आर ओ की भर्ती प्रक्रिया थोड़ी रुक गई, अदरवाइज़ आप देखेंगे कि एक साल के अंदर पूरी भर्ती प्रक्रिया जो है कंप्लीट हो जाती है, ज्वाइनिंग हो जाती है। और क्योंकि ये हाई कोर्ट है, आपको पता है न्यायालय में काम करने वालों की जो प्रतिष्ठा है वो तो समाज में अच्छी होती ही है, और साथ में जो है आपके साथ नाम के आगे जो है अधिकारी भी जुड़ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में इतना बताइएगा कि आप में से कितने लोग हैं जो इस परीक्षा को लेकर गंभीर हैं, क्योंकि मैं भी उसी हिसाब से आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आऊँगा। ठीक है, जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।